बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan इंटरनेशनल एयरलाइन यानी PIA के अंदर सैकड़ों जाली भर्तियों का इंकशाफ हुआ है। ये जाली भर्तियाँ इस सूरत में हैं कि ये जो क्राइटेरिया होता है किसी भी नौकरी के लिए कि जी फ़लाँ डिग्री रिक्वायर्ड है या फ़लाँ तजर्बा रिक्वायर्ड है, तो जब उन चीज़ों को फॉलो नहीं किया जाता जो कि उसका एक स्टैंडर्ड होता है कि जो एक एस ओ पी बनाया जाता है या उसके अलावा जो एक रिक्वायरमेंट होती है कि ये डिग्री चाहिए या इसके अलावा ये तजर्बा चाहिए, जब उसको फॉलो नहीं किया जाएगा तो वो भर्ती जो है वो जाली ही कंसीडर की जाती है। अब इंकशाफ ये हुआ है कि PIA के अंदर साढ़े छः सौ के करीब ऐसे लोग हैं जिनमें बहुत सारे पायलट्स हैं, जबकि जो दीगर अमला है वो भी उनकी जो डिग्रियां हैं वो जाली हैं और इसके बावजूद वो PIA के अंदर नौकरी कर रहे हैं और माहाना लाखों रुपए जो है वो तनख्वाह मौसूल कर रहे हैं। और ये सिलसिला कोई साल, दो साल, तीन साल से नहीं बल्कि ये एक दहाई से ज़ायद जो एक सिलसिला है ये चलता आ रहा है और इसका इंकशाफ भी कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। अब ये मामला ज़्यादा इसलिए उठा है क्योंकि कुछ अरसा कबल ये रमज़ान मुबारक में ईद से पहले जो कराची के अंदर PIA का जहाज़ गिरा तो उसके बाद उसकी इंक्वायरी रिपोर्ट जो थी वो बन रही थी, उस पर तहकीकात हो रही थी। तो अब वो जो रिपोर्ट सामने आई है तो उसके अंदर ये जो चीज़ें हैं मज़ीद वाज़ेह होकर सामने आई हैं कि PIA के अंदर साढ़े छः सौ के करीब ऐसे लोग हैं, पायलट हैं, जिनकी डिग्रियाँ डिग्रियाँ जो हैं वही जाली हैं, जबकि बहुत सारे पायलट जो हैं उन्होंने तहकीकात में ख़ुद इंकशाफ किया है कि हमारा जो एग्ज़ाम था, जो पेपर था, वो हमारी जगह किसी और शख्स ने दिया था। अब ये मामला गुज़श्ता साल जो है तब भी उठा था, असम्बली के अंदर भी, सेनेट के अंदर भी फवाद चौधरी ने ख़ास तौर पे इस पर काफ़ी शोर मचाया था कि जी Pakistan इंटरनेशनल एयरलाइन और मुल्क Pakistan के साथ किस कदर जुल्म किया गया है कि एक तो ये है कि गैर कानूनी तरीके से अगर आप किसी को भर्ती कर लेते हैं तो एक तो वो जुल्म हो गया, और एक उससे दोहरा जुल्म ये है कि आप जाली डिग्री वाले लोगों को ऐसी सेंसिटिव जॉब के लिए भर्ती करते हैं कि जहां सैकड़ों लोगों की ज़िंदगियां जो हैं वो स्टेक पे होती हैं कि जो पायलट होता है वो सैकड़ों लोगों को लेकर हवा में उड़ रहा होता है और उसकी डिग्री जो है वो जाली है या उसका तजर्बा नहीं है या उसका वो जो उसकी काबिलियत है वही उस लेवल की नहीं है। तो आप ये किस कदर जुल्म कर रहे हैं कि इतने लोगों की जानें आपने स्टेक पर लगाई हुई हैं। और आपको पता होगा कि Pakistan में इस वक्त कितने हादसात हो चुके हैं कि दुनिया भर की अगर आप history उठा के देखें तो शायद इतने हादसात नहीं हुए जितने Pakistan के अंदर ये पिछले बहत्तर सालों के अंदर हादसात हो चुके हैं और सैकड़ों लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। और जब भी कोई हादसा होता है तो उसके बाद शोर मचाया जाता है, तहकीकात का कहा जाता है। इससे पहले तो ये रिवाज ही नहीं था कि जो रिपोर्ट्स होती थी वो तहकीकात की वो पब्लिक की जाएँ कि किसका कसूर था, लेकिन इमरान खान की गवर्नमेंट को एटलीस्ट ये क्रेडिट ज़रूर दिया जाना चाहिए कि उन्होंने कराची हादसे के बाद ये ऐलान किया था कि इस हादसे की इंक्वायरी रिपोर्ट और इससे पहले जो हादसात हुए, जैसे कि जुनैद जमशेद वाला जो जहाज़ जो गिरा था जिसमें जुनैद जमशेद जो थे वो शहीद हो गए थे और उनके साथ और बहुत सारे लोग थे, तो उस हादसे की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है वो भी पब्लिक कर दी गई है।
गुज़श्ता साल जब सेनेट के अंदर ये मामला उठा था तो सेनेटर मुशाहिदुल्लाह मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं, बहुत ज़्यादा करीब हैं नवाज़ शरीफ के, उन्होंने इस पर बहुत ज़्यादा शोर मचाया कि ये जी Pakistan को बदनाम किया जा रहा है, ये तो पायलटों के साथ जुल्म है, मुलाजमीन के साथ जुल्म है, ये इस तरह से नहीं किया जाना चाहिए। अब मैं आपको इस बारे में थोड़ी सी मालूमात फ़राहम कर देता हूँ कि सेनेटर मुशाहिदुल्लाह को इससे तकलीफ़ क्यों हो रही है। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह के अपने भाई जो हैं गैर कानूनी तौर पर PIA के अंदर भर्ती किए गए और PIA से तनख्वाहें वसूल कर रहे हैं, मौजें कर रहे हैं। इसके अलावा गुज़श्ता दौरे हुकूमत के अंदर मौलाना फ़ज़लुर रहमान के एक भाई को PIA के अंदर भर्ती किया गया एक मजहबी सीट के ऊपर के जी उन्होंने जुमा पढ़ाना होता है, और तफसीलात जो सामने आई उसके मुताबिक पता चला कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान के जो भाई हैं वो जुमा पढ़ाने के लिए PIA की फ़्लाइट लेके अमेरिका जाते हैं और वहाँ जाके जुमा पढ़ाते हैं। आप अंदाज़ा करें कि किस तरह से PIA और इस मुल्क के साथ जो जुल्म और खिलवाड़ किया गया है कि जिन लोगों का कोई बनता नहीं है, कोई सेटअप नहीं है, कोई मामलात नहीं है, उन लोगों को PIA के अंदर घुसेड़ा गया। आप ये चीज़ देखें कि एक जहाज़ जो होता है, अगर आप गूगल पे भी जाके चेक करें तो दुनिया भर का एक स्टैंडर्ड है कि एक जहाज़ के साथ कितना अमला होगा, कितना क्रू होगा। तो उसका जो स्टैंडर्ड एक पैमाना है वो ये है कि सौ से लेके डेढ़ सौ के दरमियान जो है वो लोग एक जहाज़ के साथ होते हैं, क्योंकि एक जहाज़ जो है वो इतनी कमाई कर लेता है महीने के अंदर कि वो सौ से डेढ़ सौ लोगों का पेट पाल सकता है जो कि उसका अमला होता है। लेकिन Pakistan के अंदर जुल्म ये किया गया कि एक जहाज़ के साथ पाँच सौ से छः सौ के करीब मुलाजमीन हैं जिनको एक जहाज़ इनका पेट पाल रहा है। इसीलिए PIA अरबों रुपए के खसारे में चली गई, कर्ज़े ले लेकर PIA के मुलाजमीन को तनख्वाहें दी जाती रहीं। एक तो जुल्म ये था, फिर दूसरा जुल्म ये किया गया कि चलो पाँच सौ से छः सौ लोग जो भर्ती किए गए हैं कम अज़ कम वो तो मेरिट पर लाए जाते कि उनकी डिग्रियाँ असली होती या उनका जो एक काबिलियत है उनके अंदर वो भी कहीं से होती। लेकिन ये दोहरा जुल्म ये कि वो सारे लोग जो ये जो जाली डिग्रियों वाले हैं, इनकम्पिटेंट लोग के क्राइटेरिया जो था उसको बाईपास कर दिया गया, उनकी जो डिग्रियां हैं उनकी जाली होने के बावजूद, पता होने के बावजूद उन लोगों को भर्ती किया गया। मैं ख़ुद ऐसे लोगों को जानता हूँ, आपके भी बहुत सारे ऐसे जानने वाले होंगे जिन्होंने सिफारिश की बुनियाद पर PIA में नौकरी हासिल की, क्योंकि किसी किसी मिनिस्टर के साथ ताल्लुक़ है, किसी का किसी मुशीर के साथ ताल्लुक़ है, किसी का सेनेटर के साथ ताल्लुक़ है। और गुज़श्ता दो अदवार हुकूमत, जिनमें एक पीपल्स पार्टी का दौर हुकूमत था और एक नून लीग का, इस दौर में तो वो पंजाबी में कहते हैं अन्नी मचाना, तो ये सूरत हाल बनी हुई थी कि PIA के अंदर इस तरह से लोग भर्ती किए गए जैसे माल मुफ्त दिले बेरहम वाला हाल है। इसी तरह बाकी इदारे भी तबाह किए गए, स्टील मिल का भी यही हाल किया गया, यही हाल PIA के साथ किया गया कि इतने ज़्यादा लोग PIA के अंदर भर्ती किए गए और जिनको भर्ती किया गया उनसे लाखों रुपए फ़ीस सीट के एवज़ पैसे वसूल किए जाते रहे। अब दोबारा से ये मामला इसलिए जो है शोर मचा है क्योंकि ये रिपोर्ट सामने आई है कराची वाले त्यारे की जो हादसा हुआ था, और उसके बाद सी एन एन जो है अमरीका का एक बहुत बड़ा मोतबर इदारा है कि वो डिस्कस कर रहा था कि जी PIA के जहाज़ जो हैं वो फेक डिग्री वाले पायलट उड़ाते हैं, तो उस पर अपोजिशन शोर मचा रही है कि इमरान खान ने जो है PIA को बदनाम कर दिया। मतलब खुदा का खौफ करो कि आपको ये अंदाज़ा नहीं कि आपने क्या जुल्म किया है कि वो बदनामी नहीं है, क्या दुनिया को ये इल्म नहीं है? PIA पे इससे पहले क्या क्या पाबंदियाँ लग चुकी हैं। फ्रांस ने बाकायदा तौर पर पाबंदी लगा दी कि हमारे मुल्क के PIA का त्यारा घुसेगा नहीं और लैंड नहीं करेगा।
और टोटल त्यारे जो थे तीस से पैंतीस के करीब त्यारे थे, उसमें से मुश्किल से पाँच या दस थे जिनको इजाज़त मिलती थी यूरोप में लैंड करने की। तो ये चीज़ों को सोचने की बजाय ये अपोजिशन अब शोर कर रही है कि जी इमरान खान ने बदनाम कर दिया, हालांकि वो इन चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहा है कि पहला हुक्मरान है जो आके इदारों को सीधे रास्ते पर डालने की कोशिश कर रहा है और ये चीज़ें पब्लिक के सामने लेके आ रहा है कि किस तरह से इन इदारों के साथ कौम और मुल्क का जो सरमाया है इसके साथ जुल्म किया गया और PIA को खसारे से निकालने के लिए दिन रात कोशिश की जा रही है। और जिस तरह से ये सारी चीज़ें अवाम के सामने लाई जा रही हैं कि हादसात क्यों होते रहे, इसके पीछे ज़िम्मेदार कौन था, और ये इस पर ये लोग शोर मचा रहे हैं। और सेनेटर मुशाहिदुल्लाह ने दोबारा से ये जो है शोर मचा दिया है कि ये बिल्कुल गलत है जी, ऐसे लोगों को निकालना नहीं चाहिए बल्कि इनको कोई और जो है जॉब दे देनी चाहिए। मतलब अंदाज़ा करें आपके आखिर जुल्म की बात है कि एक तो आपने इतने ज़्यादा लोग भर्ती किए, वो भी जाली डिग्री पर भर्ती किए कि लोगों की ज़िंदगियाँ ख़तरे में डाली हुई थी कि फ़ेक डिग्री वाले पायलट जहाज़ उड़ा रहे हैं, क्रू जो इनका जो टेक्निकल क्रू है वो भी फेक डिग्रियों वाला है और आपने इनको भर्ती किया हुआ है अपने वोटों की खातिर, अपने लालच की खातिर आपने अपने कारकुनान भर्ती किए हैं और अब आप कह रहे हैं कि उनको निकालना नहीं जाना चाहिए। गुलाम सरवर खान ने असम्बली के अंदर बाकायदा इंकशाफ किया है कि छः सौ चौवालीस से ज़ायद ये लोग हैं और इनके बारे में हुकूमत जल्दी पॉलिसी तय कर रही है कि इन लोगों के साथ क्या करना है। और हुकूमत ने इमीडिएटली ये फैसला किया है कि इन पायलट्स को जहाज़ उड़ाने से रोक दिया गया है और इसके साथ जो दीगर अमला है जो फेक डिग्रियों वाला है उनको भी फ़िलहाल काम करने से रोक दिया गया है। और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द ये जो काली भेड़ें हैं इनको यहाँ से निकाल दिया जाएगा और इनके जो ऊपर सरकर्दा लोग थे जिन्होंने इसको भर्ती किया था उनके खिलाफ भी उम्मीद है कि जल्द कार्रवाई होगी। नाज़रीन, ये वो मालूमात थी जो मैंने आप तक पहुँचाई हैं। अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हमारी सपोर्ट हो। उबैद भट्टी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।